हेलो एंड welcome दोस्तों, तो आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं एक शॉर्ट मूवी को जिसका नाम है Turkish Chick. दोस्तों इस मूवी की स्टार्टिंग में हमें एक लड़का दिखाया जाता है जो अपने से एक बड़ी उम्र की लड़की के बैक पार्ट का जायज़ा ले रहा होता है और ये लड़की उसे ये जायज़ा लेने देती है और उसे अपनी आंखें भी सेकने देती है। तो ये लड़का देख करके थोड़ा सा शर्मा जाता है और उसे देखते देखते वो एक गमले से टकरा करके गिर जाता है। तब वो लड़की वहाँ पे आती है और उस लड़के का फ़ोन उठाकर उस लड़के को देती है और ये कहती है कि तुम्हारा फ़ोन तुमसे काफ़ी मजबूत है। तो लड़का थोड़ा सा शर्मा के सर नीचे कर लेता है। उसके बाद वो लड़की वहाँ से चली जाती है। फिर एक दिन वो लड़का अपने दोस्तों के साथ स्केटिंग कर रहा होता है, तभी वो उस लड़की को वहाँ पे देखता है जो अपने चार भाइयों के साथ वहाँ पे खड़ी होती है और वो लड़की उसे देखकर स्माइल देती है। तो इस पे उसके दोस्त कहते हैं कि वो तुम्हें लाइक कर रही है, तो तुम जाओ और उसे पटा लो, ऐसा बोलते हैं। तो वो लड़का भी सोचता है कि हाँ ये सही कह रहा है। फिर उधर से एक उसका दोस्त उसके चारों भाइयों को देखता है तो कहता है कि ऐसा मत करना वरना तुम कहीं उसके भाइयों के हत्थे चढ़ गए तो तुम्हारी बोटी बोटी कर देंगे। लेकिन वो नहीं मानता और स्केटिंग करते हुए वो जाने लगता है। तभी वो स्केटिंग से गिर जाता है और जैसे ही वो गिरता है तो वो लड़की वहाँ पे आती है और उसका स्केटिंग उठाकर उसे देती है और कहती है कि तुम्हारा स्केटिंग तुमसे ज़्यादा मजबूत है। तो ये लड़का फिर से शर्मा जाता है और वो लड़की कहती है कि क्या तुम मेरे साथ चलोगे, अगर मेरे साथ चलोगे तो तुम अकेले बहुत ज़्यादा सेफ फील करोगे। तो वो लड़का ये सब देख करके अपने दोस्तों के मुखड़े देखने लगता है। फिर वो कहता है कि ठीक है चलता हूँ। फिर वो उस लड़की के साथ चला जाता है और लड़की उसका हाथ पकड़ के उसे लेकर जाने लगती है। तभी वो लड़का उसके चारों भाइयों को देखता है तो थोड़ा सा डर जाता है और सहम जाता है। तो वो लड़की कहती है क्या तुम्हें डर लग रहा है? तो लड़का कुछ भी नहीं बोलता है और वो उसके साथ साथ धीरे धीरे पीछे पीछे चले जाता है। फिर वो लड़की उसे एक सुनसान पार्क में लेकर चली जाती है और उस लड़के को कहती है कि अब तुम्हें जो करना है वो तुम कर सकते हो। और वो कहती है कि तुम मेरा स्कार्फ हटाओ। वो लड़का जैसे ही उसका स्कार्फ हटाता है तो वो लड़की उसे पकड़ के एक किस करती है प्यारा सा। तो लड़का थोड़ा सा सहम जाता है और थोड़ा सा घबरा भी जाता है कि ये अचानक से क्या होने लगा मेरे साथ। तो वो लड़की कहती है कि चलो अब अपने कपड़े उतारो। तो लड़का कहता है कि ऐसा क्यों? तो लड़की कहती है कि तुम जिस चीज़ के लिए मेरे पीछे घूम रहे थे वो आज तुम्हारे सामने है, तो चलो तुम्हें जो करना है कर सकते हो। इतने में वो लड़का उस लड़की के ड्रेस के जो ग्रिप होती है उसे खोल देता है और वो उसका सनी लियोनी वाला फिगर देख के पिघल जाता है और उसका छोटा सा नुन्नू बड़ा हो जाता है। फिर वो लड़की एक पेड़ के पास जा कर के डॉगी मॉडल में खड़े हो जाती है और उसे कहती है कि अब तुम जो करना चाहते हो वो करो। तो लड़का ये सब देख करके वो करने जाने लगता है। वो जैसे ही वो चीज़ करने जाते रहता है वैसे ही उस पीछे से उसके चारों भाई चले आते हैं। तो लड़का उन चारों भाइयों को देख के डर जाता है और लड़की वहाँ से चली जाती है और वो चारों भाई अपना ड्रेस उतारने लगते हैं। तभी वो लड़का देखता है कि पेड़ पर उसके दो दोस्त खड़े हैं, यानी उसके दो दोस्त बैठे हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे कि उसके दोस्त कहाँ से चले आए। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये लड़का जहाँ पे स्केटिंग से गिरा हुआ था तो ये बेहोश हो गया था और ये बंदा सपने देख रहा था, क्योंकि रियलिटी में ऐसा होना तो बहुत बड़ी बात है। दोस्तों फिर ये मूवी यहीं पे ख़त्म हो जाती है। ये स्टोरी कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और इसी प्रकार के मूवी का एक्सप्लेनेशन देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।